नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel basic knowledge पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग LCM and HCF के बारे में देखेंगे कि LCM क्या होता है और HCF क्या होता है। LCM को देखिए Least common Multiple बोलते हैं तथा HCF को बोलते हैं Highest common Factor. तो हिंदी में हम इसको लासा मासा कहते हैं, लघुत्तम समापवर्त एवं महत्तम समापवर्तक। तो इसको देखने के पहले हम कुछ डिफिनीशन आपको बता रहे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और हर क्वेश्चन में उनका यूज किया जाएगा। आप इसको समझ लेंगे तो इसके बाद LCM and HCF जो है इसको आप आसानी से एकदम सिंपल तरीके से निकाल लेंगे किसी भी संख्या का। तो चलिए हम देखते हैं। यहाँ देखिए, पहला हमारा है अपवर्त। अपवर्त या गुणज या मल्टीपल, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मल्टीपल। तो ये किसे कहते हैं, अपवर्त या गुणज या मल्टीपल किसे कहते हैं? जैसे अगर देखिए, अगर दो है तो अगर हमको दो का अपवर्त या गुणज या मल्टीपल निकालना है तो इसका दो का मल्टीपल जो हो जाएगा, एक तो दो हो जाएगा, इसके बाद दो चार छः आठ दस बारह चौदह, मतलब दो का पहाड़ा हम पढ़ते जाएं, सोलह अट्ठारह, आगे पढ़ते जाएंगे तो यही हो गया दो का मल्टीपल या अपवर्त या गुणज। अगर जैसे चार है तो पहला जो हो जाएगा इसका चार ही रहेगा, इसके बाद आठ है, बारह, डॉट डॉट हम अनंत तक जा सकते हैं। मतलब अगर इसका पूछे कि सबसे छोटा मल्टीपल क्या है तो ये वही संख्या होगा, चार होगा। और अगर सबसे बड़ा पूछ ले इसका मल्टीपल या अपवर्त क्या है तो उसको हम निकाल नहीं सकते हैं, वो आगे बढ़ता जाएगा चार के रेशियो में। तो ये हो गया। अगर सबसे छोटा पूछेगा तो वह संख्या खुद होगी। किसी संख्या का अगर मल्टीपल पूछ ले, जैसे पाँच का पूछ ले, पाँच का मल्टीपल क्या है, तो पाँच का मल्टीपल पहली सबसे छोटी संख्या पाँच होगी, इसके बाद जो है पाँच है, दस है, पंद्रह है, बीस है, इस तरह से मल्टीपल बढ़ता जाएगा। यही होता है मल्टीपल या गुणज। अब दूसरा हमारा अपवर्तक या इसको गुणनखंड बोलते हैं या इंग्लिश में इसको बोलते हैं फैक्टर। यह किसको कहेंगे? जैसे अगर कोई संख्या दी है, जैसे चार दिया है, तो इसका हमको अपवर्तक या गुणनखंड निकालना है। तो गुणनखंड का मतलब चार जो है किस किस संख्या से कट जाएगा, तो चार किससे कटेगा, एक से कट जाएगा, और किससे कटेगा, दो से कट जाएगा, और किससे कटेगा, चार स्वयं चार से कट जाएगा। तो इसका जो है फैक्टर यही हुआ, एक दो चार। अगर इसी तरह से हमको देखिए, मान लीजिए अगर चौबीस है, यहाँ चौबीस है, तो अब अगर हमको चौबीस का फैक्टर निकालना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अब देखेंगे कि चौबीस किस किस से कट जाएगा, तो एक से कटेगा, दो से कट जाएगा, तीन से कट जाएगा, चार से कट जाएगा, छः से कट जाएगा, आठ से कट जाएगा, इसके बाद जो है बारह से कट जाएगा, इसके बाद चौबीस खुद।
तो ये हो गया। अगर चौबीस का हमको मल्टीपल निकालना है तो एक दो तीन चार छः आठ बारह चौबीस इतना हो गया। तो यही हो गया अपवर्तक या गुणनखंड। मतलब अगर कोई संख्या दी है उसका फैक्टर हमको निकालना है तो वही देख लेंगे कि वो संख्या किन किन संख्याओं से कट सकती है। जैसे चार है तो चार किस किस संख्या से कट सकती है, तो एक से कट जाएगी, दो से कटेगी, चार से कटेगी। तो ये हो गया इसका अपवर्तक या गुणनखंड। अब यहाँ देखिए अगर पूछ ले कि चार का जो है सबसे छोटा अपवर्तक या गुणनखंड क्या है तो वो एक होगा। मतलब किसी संख्या का सबसे छोटा अपवर्तक जो है या फैक्टर एक होता है, और सबसे बड़ा अगर पूछ ले तो सबसे बड़ा वह संख्या स्वयं होती है। जैसे यहाँ चौबीस का है तो सबसे छोटा हो जाएगा एक हो जाएगा, और सबसे बड़ा फैक्टर जो है उसका इसका चौबीस स्वयं हो जाएगी। तो मतलब सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो संख्या स्वयं होती है और सबसे छोटा एक होता है। अब हम लोग देखेंगे Least common Multiple LCM, या जिसको हम लोग हिंदी में लासा बोलते हैं, लघुत्तम समापवर्त। तो देखिए इसकी डिफिनीशन है, दो या दो से अधिक संख्याओं का लासा वह छोटी से छोटी संख्या है जो दी गई प्रत्येक संख्या से पूर्णतः विभाज्य हो। जैसे अगर हमको दिया रहे कि चार, छः और आठ, देखिए लासा निकालने के लिए दो या दो से अधिक संख्याएं रहेंगी, एक संख्या का लासा नहीं निकलेगा। दो रहेगी, तीन रहेगी, चार, पाँच, मतलब दो से अधिक रहेंगी, कुछ भी रहे लेकिन एक संख्या नहीं रहेगी, तो उसी का लासा निकाला जाएगा। तो यहाँ देखिए अगर चार छः आठ दे दिया गया है तो अगर इसका लासा हम निकालें तो देखिए आठ तिरिक चौबीस, इसका लासा क्या होगा, चौबीस होगा। अब इसमें देखिए डिफिनीशन हम पढ़ेंगे फिर से, दो या दो से अधिक संख्याओं का लासा, मतलब दो या दो से, मतलब ये तीन संख्या है, इसका लासा वह छोटी से छोटी संख्या जो दी गई प्रत्येक संख्या से पूर्णतः विभाज्य, मतलब चौबीस से छोटी ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो तीनों से कट जाए। मतलब सबसे छोटी संख्या चौबीस ही है जो चार से भी जिस विभाजित हो जाएगी, छः से भी विभाजित हो जाएगी और आठ से भी, और कोई संख्या नहीं। अगर तेईस है तो तेईस देखिए किसी से नहीं कटेगा, बाईस है तो बाईस भी किसी से नहीं कटेगा, इक्कीस भी नहीं कटेगा, बीस भी नहीं, बीस पाँच से कट जाएगा लेकिन इन दोनों से नहीं कटेगा। तो सबसे छोटी संख्या क्या है, वो चौबीस है। तो लासा की डिफिनीशन या LCM की डिफिनीशन हम क्या देखें कि दो या दो से अधिक संख्याओं का लासा वह छोटी से छोटी संख्या है जो दी गई प्रत्येक संख्या से पूर्णतः विभाज्य हो। मतलब चौबीस से छोटी ऐसी कोई संख्या नहीं है जो इन तीनों संख्याओं से कट जाए। समझ में आया आप लोगों को? तो अब देखिए इस तरह से हम बता दिए इसका लासा चौबीस। अब हम इसको निकालेंगे कैसे, तो देखिए इसका दो मेथड है। एक तो है कि हम भाग विधि से निकालें और एक सिंपल वैसे निकाल देते हैं। तो भाग विधि से हम निकाल रहे हैं। देखिए जैसे अगर चार है, छः है और आठ है, इसका LCM निकालना है तो हम एक ऐसे पाई खींचेंगे। अब देखिए इसको हम काटेंगे तो मान लीजिए दो से काट रहे हैं तो दो दूनी चार हो गया, दो तिया छः हो गया, दो चौका आठ हो गया, ठीक। अब फिर दो से काटेंगे तो दो एक कम दो हो गया, तीन ऐसे ही रहेगा, दो दूनी चार हो गया।
अब फिर हम दो से काटेंगे तो एक यहीं रहेगा, तीन यहीं रहेगा, फिर ये कट गया। तो अब देखिए LCM क्या होता है, हम सबका गुणा कर देते हैं, इसको इसको इसको, अगर यहाँ एक के अलावा कुछ है तो उसको भी ले लेते हैं। तो दो गुणे दो गुणे दो और फिर गुणे तीन बचा है, तो दो दूनी चार दूनी आठ हो गया, आठ गुणे तीन तो आठ त्रिक चौबीस आ गया हमारा लासा, हमारा क्या आ गया चौबीस। अब इसको हम देख के केवल कैसे बता देंगे, जैसे ये तो निकालना पड़ा, अगर सिंपल इस तरह का है तो हम कुछ नहीं करेंगे। जैसे अगर दे दिया कितना है, चार है, छः है और आठ है, दे दिया, तो इसमें लासा देखिए जो सबसे बड़ी संख्या है या तो सबसे बड़ी संख्या होगी या उसी का मल्टीपल में होगा। जैसे आठ होगा या तो सोलह होगा या तो आठ त्रिक चौबीस होगा या आठ चौक बत्तीस होगा, यही होगा। तो अगर हम देखिए आठ है, आठ में पहले इन दोनों संख्याओं से भाग दे दे रहे हैं, चार से चला जाएगा चार दूनी आठ, छः से जा, नहीं जाएगा तो आठ नहीं होगा इसका LCM. आठ दूनी सोलह करेंगे हम, फिर देखिए दोनों संख्या से भाग देंगे, चार से कट जाएगा, छः से नहीं कटेगा, फिर हम इसका तीन गुना करेंगे तो आठ त्रिक चौबीस हो गया। अब चौबीस में देखिए चार से भाग देंगे तो कट जाएगा, छः से भाग देंगे तो कट जाएगा, तो इसका मतलब वही होगा चौबीस। तो इसका हम जो सबसे बड़ी संख्या है या तो वो होगी LCM या उसी का मल्टीपल होगा, मतलब एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पाँच गुना वही होगा। तो ये देखिए चौबीस आठ का मल्टीपल है, आठ आठ गुणे तीन करेंगे हम, मतलब तीन गुना अगर आठ का कर देंगे चौबीस आ गया, तो यही इसका LCM हो गया। अब हम लोग देखेंगे मासा या महत्तम समापवर्तक या जिसको बोलते हैं HCF, highest common factor. तो इसमें देखिए इसकी डिफिनीशन क्या है कि दो या दो से अधिक, मतलब मासा भी दो संख्या हो या उससे अधिक हो, उसी का निकलेगा, एक संख्या का नहीं। तो दो या दो से अधिक संख्याओं का मासा वह बड़ी से बड़ी संख्या है जो दी गई प्रत्येक संख्या को पूर्णतः विभाजित कर दे। मतलब अगर बारह और सोलह का हमको मासा पूछ ले तो मासा वह संख्या होना चाहिए जिससे ये दोनों संख्याएं कट जाएं और सबसे बड़ी हो, मतलब उससे कोई बड़ी संख्या ना हो जिससे ये कटे, सबसे बड़ी संख्या जिससे ये दोनों कट जाएं। तो अब ये सबसे बड़ी संख्या कौन है, दो से भी कट जाएगा लेकिन दो सबसे बड़ी संख्या नहीं है, तीन, तीन से नहीं कटेगा दोनों, चार, चार से देखिए ये भी कट जाएगा ये भी कट जाएगा, इसके बाद कोई बड़ी संख्या नहीं जिससे दोनों कट जाएं, तो इसका मासा क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। डिफिनीशन एक बार फिर से देखिए कि दो या दो से अधिक संख्याओं का मासा वह बड़ी संख्या, मतलब अगर दो संख्या दी है तो इसका मासा वह बड़ी से बड़ी संख्या होगी जिससे ये दोनों कट जाए। मतलब इसका मासा चार आया है तो अगर अब हम बारह में चार से भाग देंगे तो चार तिया बारह, ये कट गया। अब देखिए यहाँ सोलह है, सोलह में हम चार से भाग देंगे तो चार चौके सोलह, ये भी कट गया। मतलब इसका मासा जो है चार होगा और इससे बड़ी संख्या और कोई नहीं है जिससे ये दोनों कट जाएं। पाँच से काटेंगे तो पाँच से कोई नहीं कटेगा और इसके बाद सब बड़ी होती चली जाएगी। तो ये हो गया मासा का डिफिनीसन।
अब देखिए सोलह चौबीस का हमको मासा निकालना है, तो मासा निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसका हम गुणनखंड करेंगे सोलह चौबीस का। जैसे पहले हम सोलह का यहाँ कर लें, सोलह है, इसका देखिए हम छोटी से छोटी संख्या से काटना चालू करेंगे, दो से काटेंगे दो अट्ठे सोलह, फिर दो से इसमें भाग देंगे दो चौ चार बार जाएगा, फिर दो से दो बार, फिर दो से काटेंगे एक, मतलब ये कितना गया दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, इतना बार गया। अब हम चौबीस को काटेंगे, देखिए चौबीस है, इसको काटेंगे तो दो से काटेंगे तो बारह बार में, फिर दो से काटेंगे छः बार में, फिर दो से काटेंगे तीन बार में, फिर हम इसको तीन से काटेंगे एक बार में। तो ये हो गया दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। तो वहाँ लासा था तो लासा हम सब ले लेते थे, लेकिन यहाँ देखिए हम क्या करेंगे, एक दो तीन, यहाँ भी तीन ठू दो है और यहाँ भी तीन दो है, ठीक। तो अब हम केवल यही लेंगे जो दोनों में कामन हो, मतलब दो इसमें भी कामन है, दो इसमें भी कामन है, तो यही हम लेंगे दो गुणे दो गुणे दो, दो दूनी चार दूनी आठ, मतलब इसका जो है मासा क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। आठ से बड़ी ऐसी कोई संख्या नहीं है जिससे दोनों ये कट जाए। जैसे देखिए आठ से अब हम सोलह में भाग देंगे अगर, तो दो बार में कट गया सोलह, और आठ से हम चौबीस में अगर भाग दे रहे हैं तो आठ तिरिक चौबीस तीन बार में कट गया। बाकी इससे बड़ी कोई संख्या है, अगर नौ से काट रहे हैं तो नहीं कटेगा, मतलब डिफिनीशन से हम देख रहे हैं कि ये संतुष्ट हो रहा है। तो ये हो गया मासा निकालने का तरीका। इसी तरह से हम मासा निकालेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिए।